बहुत इंपोर्टेंट इशू पे आज मुझे ये प्रेस्मिट लेना पड़ा और ये जो विशह है मैं सदन में इसके बारे में चर्चा भी कर चका हूँ और गौर्मेंट के नजर में ये पूरी चीज मैं लाया हूँ लेकिन शाम में वो सेशन होने के वज़े से मुझे जो म करनाट का भाज में तीचर्स का जो रेशो है सुडेंट टीचर्स का जो रेशो है वह बहुत ज्यादा होनी के वज़े से ज्यादा का मतलब यहां पे मसलन यादगेर में चमिशालीस बच्चों को एक तीचर है जबके कौपड और गुलबर्गा जैसे शहर में 35 बच्चों क तो यह जो रेशो जो डिफरेंस हो रहा है उसके वज़े से हमारा लिटरसी रेट साक्षरता प्रमान जो बोलते हैं वह बहुत है ना कम है उसके अलावा हमारा स्टैंडड अफ एजिकेशन वह कम है और रिजर्ट में देखो हम हमेशा पीचा रहें तो इसको अगर सही करना है हम भी है ना हम किसे से कम तो नहीं है पढ़ाई लिखने में हम भी अच्छे लेकिन हम अब करते हैं उसके वज़े से हम पीछे रहें इसलिए मैं बटाया हूं कि करीब हैं कम से कम 15 15000 टीचर जो स्टेट आवरेज के जो हम हिसाब में लेते हैं तो वहां पे है ना एक्सेस वो एक्सेस में ही जो खाली है जो पोस्ट खाली है वहां वो हमको ट्रांसूर करता है अपस्ट जुनाई ने वो तुछे का स्टाफ बढ़ाना है बहुत ज्यादा प्रप्रमान में बढ़ाना है हमारे पास करीबन पंदरा से बीस ज़ाद टिचर्स की डिफिशन्सी है इसको अगर हम फिल अप करें तो हम भी है ना इससे से रिजर्ट में या लिटरसी रेट में हम कोई कम नहीं है